दोस्कार दोस्तों कैसे आप सब उमीद करता हूँ कि आप सभी बहुत बढ़िया हूँ दोस्तों मैं हूँ इस समय डेली के इंद्रा गांधी इंटरनेशनल एरपोर्ट टर्मिनल तीम में और आज की इस वीडियो में मैं कवर करने जा रहा हूँ दिली से फुकेट तक की कंप करना है तो A to Z सारी डीटेल में दोगा तो अब भी अगर आने वाले टाइम में थाइलेंग का ट्रिप प्लाइन करने जा रहे हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेगा विकॉस इस वीडियो में आप लोगों को सारी इंफ्रमेशन दूंगा थाइलेंड एक चीज आपको ध्यान रगना है कि आपका पास्पोर्ट कम से कम 6 months तक valid हो किस देट से उस देट से जिस देट पर आप थाइलेंड से वापस इंडिया आ रहे हैं उस देट से कम से कम 6 महीने तक आपका पास्पोर्ट वैलिड होना चाहिए दूसरी important चीज में आप लोगों को जार भाट पे करना पड़ता था अगर आप 10 मही तक थाइलेंड विजिट करते हैं तो आप लोगों को 30 दिन का जो है वीजा फ्री मिलेगा आप लोगों कोई चार्जेस पे नहीं करने पड़ेंगे और एक और चीज पहले जो है फोटोग्राफ की जरूत होती थी साथ मे पड़ेंगे और आपको पासपोट लेना है एक टिकट बुक करने है और आप ट्रैवल स्टार्ट कर सकते हैं और हाँ एक और चीज जरूरी है कि आपका होटेल जितने भी दिन के लिए आप स्टे करेंगे थाइलेंड में आपकी होटेल की बूकिंग भी बैंडिट्री है इ दिखान रहें कि वह सारी बुकिंग आपकी डन हो इससे पहले कि आप ट्रैवल स्टार्ट करें अब दोस्तों मैं चलूंगा चेकिन काउंटर की तरफ वहां से अपना बोर्डिंग पास लेंगे और आगे की इंफोमेशन में वीडियो में आगे आप लोंको देता रहोगा तो इस वीडियो को जो है बिना स्किप की हुए एंड तक देखिएगा ताकि आपको कोई इंपोर्टेंट डीटेल में इसना कर जाए दोस्तो थाइलेंड ट्रैवल करते समय आपको दस हजार भाट पर पर परसन या बीस हजार भाट पर फैमिली कैश अपने साथ क्यारी करना होता है आप से चेकिन काउंटर पर एरलाइन स्टाफ या थाइलेंड में इमिग्रेशन के टाइम में पूछा जा सकता है कि आप सफिशन कैश अपने साथ कर रहे हैं कि नहीं तो ध्यान रहे कि आप अपने साथ कम से कम 10,000 भाट पर पर परसन जरूर करी कीजिए ताकि कोई दिक्क काड़िया, आप से बार होता नहीं है कि एप या फिर अगर होता भी साथ चार्ज community परहे काशए होगा सकते हैं जहां आप लोगों को recommend नहीं करूंगा यहां पे money exchange करवाने के लिए यहां पे जो है rate मिलता है बहुत ज्यादा महंगा होता है बाहर से बाहर से जो भी आपको currency उसके बाद आप लोगों को जाना है security check फिर immigration होगा उसके काफी ज्यादा टाइम लगया तो मैं आप लोगों को recommend करूँ कि कम से कम चार घंटे पहले जुरूर आप लोगों पहुंच जाए लिए चलते हैं दोस्तों immigration और security check भी हमारा हो गया है total करीब 45 मिट का टाइम लगा इमिग्रेशन में तो ज्यादा टाइम नहीं लगया था इसकुरिटी चेक में थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगया था करीब आदा गंटा के असपस टाइम लगया था तो जैसा कि मैंने बताया था टाइम चली चार घंटा पहले पहुंचे बिकरस काफी टाइम लग जाता है इन सब चीजों में बेसिकली आपका बोडिंग पास और पास्कोर्ट जो है इमिग्रेशन ऑफिसर चेक करते हैं और उसके बाद जो है इमिग्रेशन में हो सकता है कि आप से कुछ सवाल पूछे जेनरली जक्रेशन पूछ सकते हैं कि आप कितनी दिन के लिए जा रहे हैं जहां भी जा रहे हैं किस रीजन से परपस आफ ड़ा विजट मनलब किस रीज़न से जा रहे हैं कब तक वापस आएंगे हो सकता है आप से मतलब रिटार्डे टिगेट सी कॉपी या फिर होटेल के वाउच होती नहीं है दोस्तों आप पहुंचते हैं देख सकते यह जो एरिया है अभी हम जाएंगे यहां से यह है ड्यूटी-फ्री वाला एरिया अगर आपके फ्लाइट के बोर्डिंग में भी टाइम बचा हुआ है तो आप चाहे तो यहां पर शॉपिंग कर सकते हैं ड्यूटी- पर आगे की डीटेल में आप लोगों को देखा हूं है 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 तो दोस्तों देख सकते हैं यह ड्यूटी-फ्री वाला एरिया जो है कितना बड़ा यहां पर शॉपिंग के लिए आपको अल्मूस्ट हर चीज मिल जाएगी काफी बड़ा अल्मूस्ट एक बॉल की तरह है साथी साथ यहां पर फूट कोड़ भी है अगर आप कुछ खाना पीना चाहें तो फूट कोड़ में रेकमेंड नहीं करूंगा इसलिए क्योंकि एरपोर्ट पे जो है स्पेशली खाना जो होता है यहां पर बहुत ज्यादा मेंगा होता है बहार से अल्मूस्ट 3-4 ताइम्स मेंगा पड़ेगा आप लोगों को फूट कोड़ में एक चीज़ आप कर सकते हैं वो यह कि अगर आपके पास कोई क्रेडिट क्या डेविट कार्ड है जिसपे एरपोर्ट के लाउंच का एकसेस है तो आप सिर्फ दो रुपए पे करके जो है लाउंच की सर्विसे आप यूज कर सकते हैं अगर आप इंटरनेशनल फ्लाइग कर रहे हैं तो बुफे के साथ साथ जो बुफे होता है लाउंच का वो आल जिस पे लाउंच का एकसेस हो जब भी आप इंटरनेशनल ट्रेवल करें तो लाउंच की जो सर्विसें उसका जरूर आनंद उठाइए तो आप चलते हैं बोर्डिंग गेट को और आगे की इंफ्रमेशन आप लोगों को आगे देंगे दोस्तो रात के गरीब ऑने दो बच चुके हैं फ्लायड यह हम लोग भी टेक ओफ कर चुकी अल्मूस्त आदा गंटा हो गया टेक ओफ किये होगे अब यहां से करीब चार गंटे के अस्पस लगना चीए अब फुकेत पहुचने में लोकल टाइम के होगा थाइलंड करीब साथ वजे के असपस हम भग लैंड कर जाएंगे अगर इसी रीजन से फ्लाइट इले ने हुई अब फुकेत पहुचके मैं आपनों को बता हुगा तो इसमें काफी ज्यादा टाइम लगया था इमिरिगेशन में इस बार अब लोग देखते हैं जब की वीजा फ्री हो गया देखते हैं कितना टाइम लगता है पहले जितना ही टाइम लगेगा या फिर अब ताइम कुच बच जाएगा इस सारी चीजे में आपनों को होगी कितना कॉस्ट बढ़ेगा इस टाइप का आपको प्लान मिलेगा सेंकार्ट में इस सारी इंफमेशन होगा वीडियो में आपको बने रही है करीब साथ बच चुके और फ्लाइट्स हम लोगे लैंड गट चुकी है इंफाक वाहर भी निकल गए इसके पास जो पहला स्टेप हम लोगा होगा वोगा का इम्मीग्रेशन का आगे चलके देखते हैं कि क्या कुछ है जो होगी आता है आप लोगों को डीठेल में बताएंगे दोस्तों सुबह के करीब आठ बच चुके हैं यह जो एरिया आप देख रहे हैं यह है फोकत एयरपोर्ट का बैगेज क्लेम वाला एरिया यहीं से जो है आप सिम कार्ट वगेरा मनी एक्शेंज करवाना चाहें करेंसी एक्शेंज करवाना चाहें अब करवा सकते हैं तो बेसिकली फ्लाइड जो है दोस्तों हम लोगों के पहुच गई थी आधर गंडा पहले ही साथ बजे लोकल टाइम जो था वो टाइम था राइवल का लेकिन करीब साड़े छे बजे के आसपास हमारी फ्लाइट लैंड कर गई थी और जो है इमिग्रेशन में जैसा कि मैंने बताया था कि कोई भी फॉर्म वगेरा फिलप करने की जरूत नहीं है पहले की तरह और ना ही आपको फोटोग्राफ चाहिए इमिग्रेशन में बेसिकली हुआ ही कि अम लोगों को अपना पास्पोर्ट दिखाना पड़ा और बोडिं उसका मुझे लगता है कि 10% मुझे टाइम लगा होगा हम लोगों में इमिग्रेशन क्लेर करने के बाद आपना पर चेक-इन बैगेज क्लेक कर लिया उसके बाद यहीं से अमने सिम लिया है नहीं अपर चाहे तो अपनी लिए जो है सिम कार्ड जो है ले जा सकते हैं सिम कार्ड जो है अलग अलग दो-तिन यहाँ पे सर्विस प्रॉइडर है बट मैंने जो लिया था सेब लिया है वो है डीटैक वालों का अगर। का इसलिए क्योंकि मैंने जब पहले वित हाइलेंट में आआए हूं एक दो बार तब भी मैंने दीटेग की services उसकी है तो उनकी services जौह है उनका 되고 उसके Garthe में उसकी काफी बड़िया रहता है बैंक कॉझ अधर्टाय में भी उसकी service काफी बड़िया रहता है तो इसो लिए मैंने फाइव नमें गुविण आप somewhere five lights stay कराना है तो मैंने actually slim सिब कार्ड 400 थाइबाट का जिसमें जो है मुझे अनलिमिटेट 5G एंटरेट मिलेगा और साथ में लिमिटेट कॉलिंग भी है आट दिनों के लिए तो पांच दिन ही रहना है पर आप्शन जो दूसरा था वो तीन दिन का था जो हमारे लिए नहीं था तो आप भी अगर साथ के आपकि आगे क्योंकि मैंने पहले पहले सिम कार्ड्स यूज किया हुए जब भी भी था तो इनकी सर्विसेज जो है काफी अच्छी इसलिए मैंने लिया दूस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो से वैल्यू भी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरू दीजेगा इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो मुझे बेच जख कॉमेंट सेक्षिन में जाके सवाल पुछे कि मैं अपनों को इंस्टेंटली रिप्लाइ करने की कोशिश करूगा अब चैनल लगई तक अपनी मेरा सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को पीज सब्सक्राइब कर लीजिए तो मिलता हो दोस्तों आप लोगों से बहुत ही जल्दी थाइलेट की एक नई वीडियो को साथ तब तक के लिए जाहें